नमस्कार, मैं हूं प्रिया। आज है पाँच मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Covid-19 के बढ़ते माहौल को देखते हुए Bihar में लगा lockdown. Lockdown के फैसले पर विपक्ष ने साधा निशाना। आईपीएल में बाकी बचे मैचों को किया गया स्थगित। जेईई मेन मई सेशन की परीक्षा हुई स्थगित। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Covid-19 के बढ़ते माहौल को देखते हुए Bihar में लगा lockdown. Covid-19 के लगातार खराब हो रहे मामलों को देखते हुए Bihar में lockdown का फैसला जारी कर दिया गया है, जिसके तहत सार्वजनिक स्थलों एवं सड़कों पर अनावश्यक आवागमन पूर्णतः प्रतिबंधित रहेगा। public transport में निर्धारित बैठने की क्षमता के 50% के उपयोग की अनुमति रहेगी। केवल rail, वायुयान अथवा अन्य लंबी दूरी की यात्रा करने वाले तथा अन्य सेवाओं से संबंधित व्यक्तियों को ही सार्वजनिक परिवहन के उपयोग की अनुमति होगी। अंतर्राज्यीय मार्गों पर अन्य राज्यों को जाने वाले निजी वाहन को अनुमति होगी। इसके साथ ही पहले से जारी किए गए पाबंदियों के अलावा आवश्यक सेवाएं जिला प्रशासन, पुलिस, सिविल डिफेंस, विद्युत आपूर्ति, जलापूर्ति, स्वच्छता, फायर ब्रिगेड, स्वास्थ्य, आपदा प्रबंधन, दूरसंचार, डाक विभाग से संबंधित कार्यालय यथावत कार्य करेंगे। अस्पताल एवं अन्य संबंधित स्वास्थ्य प्रतिष्ठान, पशु स्वास्थ्य सहित उन, उनके निर्माण एवं वितरण इकाइयां, सरकारी एवं निजी दवा दुकानें, medical lab, nursing home, ambulance सेवाएं संबंधित प्रतिष्ठान यथावत कार्य करेंगे। बैंकिंग, बीमा, एटीएम, औद्योगिक एवं विनिर्माण कार्य, सभी प्रकार के निर्माण कार्य, ई कॉमर्स से जुड़ी सारी गतिविधियां, कृषि एवं इनसे जुड़े कार्य, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट सेवाएं, ब्रॉडकास्टिंग एवं केबल सेवाओं से संबंधित गतिविधियां, पेट्रोल पंप, एलपीजी, पेट्रोलियम आदि संबंधित खुदरा एवं भंडारण प्रतिष्ठान खुलेंगे। कोल्ड स्टोरेज एवं वेयर हाउसिंग सेवाएं और निजी सुरक्षा सेवाएं यथावत जारी रहेंगी। आवश्यक खाद्य सामग्री, फल एवं सब्जी, मांस, मछली, दूध, पीडीएस की दुकानें सुबह सात बजे से ग्यारह बजे पूर्वाह्न तक खुली रहेगी। Bihar तकनीकी सेवा आयोग ने निकाली रिक्तियां। नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अहम सूचना। Bihar तकनीकी सेवा आयोग ने हाल ही में 6000 से ज्यादा पदों पर आवेदन की मांग की है, जिसके तहत Bihar तकनीकी सेवा आयोग ने विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार इक्कीस, सोलह दो हज़ार इक्कीस और सत्रह दो हज़ार इक्कीस के खिलाफ विशेषज्ञ चिकित्सा पदाधिकारी और सामान्य चिकित्सा अधिकारी के पद के लिए एक भर्ती अधिसूचना प्रकाशित की है। पात्र और इच्छुक उम्मीदवार बीटीएससी Bihar एमओ भर्ती दो हज़ार इक्कीस के लिए आधिकारिक वेबसाइट परीक्षा dot N I C dot I N पर चार मई दो हज़ार इक्कीस से आवेदन की शुरुआत कर दी गई है। पंजीकरण की अंतिम तारीख 24 मई 2021 है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Bihar तकनीकी सेवा आयोग की तरफ से निकाले गए रिक्तियों में कुल 6,338 रिक्तियां उपलब्ध है, जिनमें से तीन हज़ार सात सौ छियानवे विशेषज्ञ चिकित्सा अधिकारी के लिए और दो हज़ार छह सौ बत्तीस विशेष चिकित्सा अधिकारी के लिए अधिसूचित है। Bihar में lockdown में भी होगा शादी विवाह। Bihar में 15 मई तक lockdown लगाने का आदेश जारी कर दिया गया है। वहीं इन सब के बीच इस दौरान शादी विवाह पर कोई रोक नहीं लगाई गई है। हालांकि शादी विवाह और श्राद्ध कर्म के लिए सरकार ने नए नियम बनाए हैं। सरकार ने डीजे पर पूरी तरह से रोक लगा दिया है। बारात और वरमाला को लेकर भी सरकार ने कड़े निर्देश जारी किए हैं, जिसके तहत शादी ब्याह में पहले सौ लोगों के शामिल होने की अनुमति थी। सरकार ने इसमें कटौती कर दी। अब शादी ब्याह में सिर्फ पचास लोग शामिल हो पाएंगे, यानी बाराती और सराती मिलाकर कुल पचास लोग ही शामिल हो पाएंगे। इसके साथ ही श्राद्ध कर्म के लिए भी नए नियम बनाए गए हैं, जिसके बाद अब अंतिम संस्कार या श्राद्ध कर्म में सिर्फ बीस लोगों के शामिल होने की अनुमति दी गई है। जे जेईई मेन मई सेशन की परीक्षा हुई स्थगित। Covid-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए मई सेशन की होने वाली जेईई मेंस की परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। इसकी घोषणा खुद केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने की है। शिक्षा मंत्री ने ट्वीट कर लिखा, Covid-19 की वर्तमान स्थिति और छात्रों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जेईई मेन मई 2021 सत्र को स्थगित कर दिया गया है। छात्रों को सलाह दी जाती है कि वो आगे के अपडेट के लिए एनटीए की आधिकारिक वेबसाइट चेक करते रहें। आपको बता दें कि मई सेशन की परीक्षा चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस मई 2021 को आयोजित की जानी थी। इससे पहले नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने अप्रैल सेशन की परीक्षा को स्थगित किया था। Patna हाईकोर्ट ने Bihar की स्वास्थ्य सेवा को सेना को सौंपने की कही बात। Bihar में बेहाल हो रहे Covid-19 के व्यवस्था को देखते हुए Patna हाईकोर्ट ने अब हस्तक्षेप किया है, जिसके तहत Patna हाईकोर्ट ने तल्ख टिप्पणी करते हुए स्वास्थ्य व्यवस्था को सेना को सौंपने की बात कही है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, बिगड़ती स्थिति पर Patna हाईकोर्ट में जन सुनवाई हो रही है। इसी क्रम में मंगलवार को भी सुनवाई हुई। जस्टिस सी एस सिंह की खंडपीठ ने मामले पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार की असफलता पर कड़ी नाराजगी जताई। कोर्ट ने स्थिति पर टिप्पणी करते हुए कहा कि राज्य की पूरी स्वास्थ्य सेवा को सेना को सौंप देना चाहिए। हाईकोर्ट ने कहा कि बार बार कोर्ट के आदेश के बाद स्थिति में सुधार नहीं होना शर्म की बात है। इस मामले पर अगली सुनवाई अब 6 मई को होगी। Lockdown की घोषणा होते ही सभी शहरों के बाजारों में उमड़ी भीड़। Covid-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए Bihar सरकार की तरफ से बीते दिन Lockdown की घोषणा कर दी गई है, जिसके बाद बाजारों में लोगों की भीड़ देखने को मिली। किसी ने बाजार से घर का राशन खरीदा तो किसी ने फल और सब्जी। न सिर्फ राजधानी Patna बल्कि अन्य शहरों में भी बड़ी संख्या में बाजार में लोग जरूरी सामान खरीदने उमड़े। इस दौरान भागदौड़ की स्थिति में लोग शारीरिक दूरी के नियमों को भूल गए। सोशल डिस्टेंसिंग की भी खूब धज्जियां उड़ी। Patna के प्रमुख बाजार जैसे Khetan market, new market, Raja Bazar market को दुकानों पर खरीदारों की लंबी लाइन देखने को मिली। इस दौरान कुछ दुकानों पर तो ग्राहकों और दुकानदारों के बीच नोकझोंक भी हो गई। हालांकि सरकार की घोषणा के बाद पुलिस की गश्ती भी देखने को मिली और लोगों को समझाते भी देखे गए। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे स्वाति शर्मा की। स्वाति शर्मा एक संगीतकार हैं जिन्होंने बन्नो तेरा स्वैगर गाने में खूब सुर्खियां बटोरी है। सिर्फ यही नहीं, उन्होंने बॉलीवुड फिल्म में कई गाने गाए हैं। 2017 में स्वाति शर्मा ऐसी पहली गायक बनी थी जिन्होंने आईफिल टावर में गाना गाया था। बन्नो तेरा स्वैगर गाने से सुर्खियां बटोरने वाली स्वाति शर्मा का जन्म 4 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को Bihar के muzaffarpur जिले में हुआ था। स्वाति शर्मा 7 साल की उम्र से ही गाना गाती थी। बाद में जाकर उन्हें उनके परिवार वालों ने खूब प्रोत्साहन आदि किया, जिसके बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत सिंगिंग से की। स्वाति शर्मा को सुनिधि चौहान की से भी तुलना की जाती है, जो कि बॉलीवुड की जानी मानी गायिका है। वहीं उन्होंने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से म्यूजिक में अपना कोर्स कंप्लीट किया है और साल 2014 से लगातार गाने से जुड़ी हुई हैं। डॉक्टर मानस बिहारी को मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने दी श्रद्धांजलि। बीते दिन Bihar ने एक और सितारा खो दिया जब पद्मश्री मानस बिहारी ने दुनिया को अलविदा कह दिया, जिसके बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी है। जिसके तहत सीएम नीतीश ने कहा कि मानस बिहारी वर्मा महान वैज्ञानिक और पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के सानिध्य में काम करने वाले लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के निर्माण में प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी थे। भारतीय वायुसेना को अधिक मारक बनाने में डॉक्टर वर्मा का योगदान अविस्मरणीय है।
Covid-19 के बीच बच्चों पर मंडराने लगा चमकी बुखार का खतरा। Covid-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इसी बीच एक और परेशानी Bihar के सामने आकर खड़ी हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार चमकी बुखार का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। लगातार कई ऐसे मामले अब तक चमकी बुखार के सामने आ चुके हैं। एसकेएमसीएच प्रशासन के द्वारा दिए गए ताजा अपडेट के अनुसार मंगलवार को एक चमकी बुखार के लक्षण वाले बच्चे में एईएस की पुष्टि हुई है, जिसके बाद अब आंकड़ा चौदह पर पहुंच गया है। वहीं एईएस पुष्टि वाले तीन बच्चे एसकेएमसीएच के पीकू वार्ड में अभी भर्ती हैं। इतना ही नहीं, चमकी बुखार के लक्षण वाले एक सस्पेक्टेड बच्चों को भी अस्पताल में भर्ती कर लिया गया है। शहाबुद्दीन के गुजर जाने के बाद सलीम परवेज ने राजद को कहा अलविदा। राजद को बीते दिन बड़ा झटका तब लगा जब सलीम परवेज ने तेजस्वी यादव का साथ छोड़ने का ऐलान कर दिया। खबरों की माने तो Bihar विधान परिषद के पूर्व उपसभापति सलीम परवेज ने siwan के पूर्व सांसद शहाबुद्दीन के गुजर जाने को लेकर सवाल उठाया है। सलीम परवेज ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज की निगरानी में मामले की जांच होनी चाहिए। हालांकि सलीम परवेज ने राजद को छोड़ने का कोई खास कारण तो नहीं बताया, न ही राजद की तरफ से इस मामले को लेकर कोई राजनीतिक बयान सामने आया है। भाजपा सांसद सतीश चंद्र दुबे हुए Covid-19 पॉजिटिव। भाजपा सांसद सतीश चंद्र दुबे Covid-19 पॉजिटिव पाए गए हैं। डॉक्टरों के परामर्श से वो होम आइसोलेशन में है। राज्यसभा सांसद सतीश चंद्र दुबे ने यह जानकारी ट्वीट कर दी है। उन्होंने अपील किया है कि जो लोग भी उनके संपर्क में आए हैं वो लोग भी कोरोना की जांच अवश्य करा लें। उन्होंने ट्विटर पर अपना ट्वीट जारी करते हुए लिखा कि शुरुआती लक्षण दिखने पर मैंने Covid-19 की जांच कराई और मेरी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। मैं सेल्फ आइसोलेशन में हूं और चिकित्सकों के परामर्श का पूर्णतः पालन कर रहा हूं। इस बीच जो लोग भी मेरे संपर्क में आए हैं वो अपनी जाँच अवश्य करा लें और एहतियात जरूर बरतें। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Covid-19 के बढ़ते मामलों के बीच राजनीति से जुड़े कई लोग अब तक Covid-19 की चपेट में आ चुके हैं। वहीं कई लोगों ने Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण अपनी जान भी गंवा दी है। अंतिम संस्कार के लिए अब बंगाल से लाई जाएंगी लकड़ियां। Covid-19 के माहौल में Bihar को वो दंश दिखा दिया है जिसकी कल्पना Bihar के किसी भी व्यक्ति ने नहीं की होगी। हालात आज ऐसे हैं कि अंतिम संस्कार के लिए दूसरे राज्य से लकड़ियां मंगवाने की प्रक्रिया शुरू हो रही है, जिसके तहत Bihar सरकार ने अंतिम संस्कार के लिए बंगाल से लकड़ियों को मंगवाने का आदेश जारी किया है। Patna नगर निगम की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बंगाल से लकड़ियों को मंगवाने का एक और उद्देश्य यह है कि Bihar में लकड़ियों की कीमत लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि मांग बढ़ी है तो कीमत भी बढ़ा दी गई है। जिसके बाद ही यह फैसला लिया गया है कि अब सिक्किम, सिलीगुड़ी और कोलकाता से लकड़ियां Bihar मंगवाई जाएंगी, जिसके बाद सोमवार तक Patna के गुलाबी घाट पर 20 टन और मंगलवार को 50 टन पहुंचा दी गई है। पप्पू यादव ने अस्पतालों में सभी के लिए निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराने की कही बात। जन जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव ने हाल ही में Covid-19 के वर्तमान काल के बीच अस्पतालों में सभी के लिए निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराने का फरमान सुनाया है। जाप के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने कहा कि लॉकडाउन में कोरोना मरीजों के परिजनों को परेशानी को देखते हुए पार्टी ने यह कदम उठाया है। पप्पू यादव ने भोजन वितरण कार्यक्रम की शुरुआत करते हुए कहा कि पीएमसीएच, आईजीआईएमएस, NMCH और एम्स में जन अधिकार सेवा दल के द्वारा भोजन वितरण करने की प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है। हमारा प्रयास होगा कि सभी जरूरतमंदों को भोजन मिले। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि पूरे कोरोना काल तक यह सेवा जारी रहेगी। आपदा की इस घड़ी में पूरी पार्टी कोरोना पीड़ितों के साथ खड़ी है।
लॉकडाउन के फैसले पर विपक्ष ने साधा निशाना। Covid-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच बीते दिन Bihar सरकार ने आखिरकार लॉकडाउन का फैसला सुना ही दिया, जिसके बाद विपक्ष की तरफ से भी लगातार बयानबाजी का सिलसिला शुरू हो चुका है। इसी क्रम में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी अपना बयान जारी करते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar का घेराव किया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट जारी करते हुए लिखा कि पंद्रह दिन से समूचा विपक्ष लॉकडाउन करने की मांग कर रहा था, लेकिन छोटे साहब अपने बड़े साहब के आदेश का पालन कर रहे थे कि दो मई तक लॉकडाउन नहीं करना है। अब जब गाँव गाँव टोला टोला संक्रमण फैल गया है तब दिखावा कर रहे हैं। इस संकटकाल में तो निम्न स्तरीय नौटंकी और राजनीति से बाहर आइए। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से महत्वपूर्ण मानी जाती है। महात्मा गांधी को 1944 में जेल से रिहा आज के दिन किया गया। भारत में झारखंड पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में आज के दिन हुई। फू दोरजी बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट फतेह करने वाले पहले भारतीय उन्नीस सौ चौरासी में आज ही के दिन बने। एवरेस्ट की चोटी से पहला टेलीविजन प्रसारण उन्नीस सौ अट्ठासी में आज ही के दिन किया गया। भारत बांग्लादेश संयुक्त नदी आयोग की बैठक सिलहट में शुरू हुई। पद्म विभूषण पंडित किशन महाराज का अंतिम संस्कार दो हज़ार आठ को संपन्न आज ही के दिन हुआ। भारत के पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह उन्नीस सौ सोलह में आज ही के दिन पैदा हुए थे। भारत में उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश लीला सेठ ने दो हज़ार सत्रह में आज ही के दिन दुनिया को अलविदा कहा था। Bihar में Covid-19 के मिले चौदह हजार से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर के चौदह हजार सात सौ चौरानवे मामले सामने आए हैं, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या एक लाख दस हजार चार सौ तीस पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक सौ सत्तासी, अरवल में एक सौ पैंतालीस, औरंगाबाद में पाँच सौ चौंतीस, बांका में एक सौ बारह, Begusarai में चार सौ बासठ, भागलपुर में चार सौ सत्रह, भोजपुर में दो सौ एक, बक्सर में एक सौ बत्तीस, दरभंगा में दो सौ नब्बे, east Champaran में दो सौ बत्तीस, Gaya में सात सौ सड़सठ, गोपालगंज में तीन सौ इक्यानवे, jamui में पाँच सौ अड़तीस, jehanabad में अठहत्तर, kaimur में एक सौ छह, katihar में दो सौ पैंतालीस, khagaria में तीन सौ इक्कीस, kishanganj में एक सौ चौसठ, लखीसराय में एक सौ तीन, madhepura में दो सौ निन्यानवे, madhubani में चार सौ ग्यारह, munger में एक सौ सत्तर, muzaffarpur में चार सौ इकसठ, nalanda में छह सौ अट्ठारह, nawada में दो सौ सत्तासी, Patna में दो हजार छह सौ इक्यासी, purnea में तीन सौ इकहत्तर, rohtas में दो सौ तेईस, saharsa में तीन सौ तेईस, samastipur में चार सौ अंठानवे, saran में चार सौ संतावन, shiekhpura में तीन सौ अट्ठाईस, sheohar में एक सौ अठहत्तर, sitamarhi में एक सौ छियासठ, siwan में तीन सौ अड़तालीस, supaul में तीन सौ तेईस, vaishali में छह सौ सैंतीस, West Champaran में पाँच सौ सोलह मामले सामने आए। इसके साथ ही चौहत्तर ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर के ग्यारह हजार नौ सौ छब्बीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या चार लाख दस हजार चार सौ चौरासी पर पहुंच गई है। दिल्ली, मुंबई समेत बड़े शहरों से Bihar आने वाली सभी ट्रेन है हाउसफुल। देश भर में कई राज्यों ने कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए लॉकडाउन और कर्फ्यू के साथ कड़ाई लागू करने लगे हैं। इससे काम धंधा प्रभावित होने और बीमारी से बचने को लेकर Bihar के प्रवासी मजदूर वापस अपने राज्य को लौटने लगे हैं। इसी क्रम में दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, बेंगलुरु, अहमदाबाद समेत कई बड़े शहरों से Bihar आने वाली ट्रेन अभी हाउसफुल चल रही है। घर पहुंचने की होड़ में आलम यह रहा कि तत्काल टिकट को लेकर लोग देर रात से ही कंप्यूटर देर रात से ही काउंटर पर कतार में खड़े हो रहे हैं। इसके बावजूद उन्हें दूसरे दिन निराशा ही हाथ लग रही है। वहीं सबसे ज्यादा ट्रेनें दिल्ली से Patna के लिए चल रही हैं तो सर्वाधिक भीड़ भी इसमें दिख रही है। वहीं दूसरी तरफ इससे ठीक विपरीत Patna से वापस लौटने वाली ट्रेन खाली होकर लौट रही है। Bihar में लॉकडाउन की अवधि में ई पास के लिए प्रक्रिया हुई शुरू। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए Bihar सरकार ने बीते दिन एक बार फिर से पंद्रह मई तक लॉकडाउन लगाने का आदेश जारी कर दिया है। वहीं इसी बीच ई पास बनवाने का आदेश भी जारी किया गया है। Bihar सरकार की तरफ से जारी किए गए आदेश के अनुसार सार्वजनिक परिवहन, स्वास्थ्य सेवा से जुड़े वाहन, अनुमान अनुमान्य कार्यों से संबंधित कार्यालयों के सरकारी वाहन और उनके कर्मियों के निजी वाहन, ई पास प्राप्त निजी वाहन तथा सभी तरह के मालवाहक वाहन को छोड़कर के सभी प्रकार के वाहनों का परिचालन बंद रखने का निर्देश दिया गया है। जिसके बाद किसी विशेष कार्य हेतु निजी वाहन के परिचालन हेतु जिला प्रशासन द्वारा ही पास निर्गत करने की ऑनलाइन व्यवस्था की गई है, जिसके परिणाम स्वरूप अब कोई भी आम नागरिक service online dot Bihar dot G O V dot I N से इसे प्राप्त कर सकता है। इस लिंक पत्र पर क्लिक करते ही आवेदन प्रपत्र विहित प्रपत्र में देखा जा सकता है। NMCH में फ्रांस की टीम लगा रही है ऑक्सीजन प्लांट। Covid-19 की इस लहर में ऑक्सीजन की समस्या सबसे ज्यादा देखने को मिल रही है। वहीं इसी समस्या के बीच nalanda मेडिकल कॉलेज अस्पताल में फ्रांस की टीम ऑक्सीजन का प्लांट लगाने का काम कर रही है। जानकारों की माने तो लगभग एक महीने में यह प्लांट बनकर तैयार हो जाएगा। भारत सरकार की तरफ से इसको लेकर आदेश जारी कर दिया गया था। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, भारत सरकार ने nalanda मेडिकल कॉलेज अस्पताल के मातृ शिशु अस्पताल परिसर में ऑक्सीजन टैंक प्लांट लगाने का निर्देश जारी किया है, जहां फ्रांस की टीम ने प्लांट लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसको लेकर NMCH के अधीक्षक डॉक्टर विनोद कुमार ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि सरकार की मुस्तैदी से इतनी बड़ी अचीवमेंट हमें मिली है कि मात्र एक महीने में ऑक्सीजन प्लांट तैयार हो जाएगा, जिससे ऑक्सीजन की कमी इस अस्पताल में खत्म हो जाएगी। Bihar में रेरा ने नए अध्यक्ष और सदस्यों के नाम का किया ऐलान। Bihar सरकार ने रेरा के नए अध्यक्ष और सदस्य के नाम की घोषणा कर दी है। इसके तहत वर्तमान अध्यक्ष अफजल अमानुल्लाह का कार्यकाल तेरह मई को खत्म हो जाने के बाद नए अध्यक्ष काबिज हो जाएंगे। इसके तहत रेरा Bihar के नए अध्यक्षों के रूप में अब नवीन वर्मा कार्यभार संभालेंगे। वो तेरह मई से अध्यक्ष के तौर पर काम करेंगे। आपको बता दें कि सरकार ने इसके साथ ही एक सदस्य भी बनाया गया है। इसके तहत नगर एवं आवास विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है, जिसके तहत नुपुर बैनर्जी को रेरा का नया सदस्य बनाया गया है। आईसीएमआर ने Covid-19 पॉजिटिव रिपोर्ट को लेकर जारी की नई एडवाइजरी। Covid-19 की परिस्थिति जिस तरीके से बढ़ती जा रही है, ऐसे में आईसीएमआर ने नई एडवाइजरी आरटीपीसीआर जांच के लिए जारी कर दी है, जिसके तहत आईसीएमआर ने कहा है कि आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट में अगर कोई व्यक्ति एक बार कोरोना पॉजिटिव आ जाता है तो उसे दोबारा आरटीपीसीआर या आरएटी टेस्ट नहीं करवाना होगा। आईसीएमआर की तरफ से जारी एडवाइजरी में लैब पर दबाव कम करने के लिए आरटीपीसीआर जांच को कम से कम करने और रैपिड एंटीजन जांच को बढ़ाने की बात कही गई है। कहा गया है कि देश में तेजी से बढ़ रहे संक्रमितों के कारण कोरोना जांच करने वाली प्रयोगशालाएं बेहद दबाव में काम कर रही है।
मंगल पांडे ने Bihar की जनता को लॉकडाउन का पालन करने की दी सलाह। Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने सभी लोगों से लॉकडाउन के नियमों का पालन करने की नसीहत दी है, जिसके तहत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि जिस तरह से कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ी है, ऐसे में लॉकडाउन जरूरी है। माननीय मुख्यमंत्री ने इसको लेकर जो निर्णय लिया है वो सही है। Bihar की जनता को इस लॉकडाउन का पालन करना चाहिए, जिससे हम कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने में सफल होंगे। इसके साथ ही मंगल पांडे ने कहा है कि हमें उम्मीद है कि जनता वर्तमान सरकार की बातों का अक्षरशः पालन करेगी। सनी हिंदुजा ने द फैमिली मैन में मनोज बाजपेयी के साथ काम करने का साझा किया अपना अनुभव। The family man Manoj Bajpayee की काफी मशहूर सीरीज रही थी। वहीं सीरीज में काम करने वाले सनी हिंदुजा ने हाल ही में मनोज बाजपेयी को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि मनोज सर के साथ मैंने यह सीखा है कि आप चाहे जिस किरदार में हो मगर गंभीर नहीं रहना है। उनके साथ बातचीत के दौरान उनके अनुभवों से जो सीखने को मिला है वो जिंदगी भर साथ रहेगा। परफॉर्मेंस में कब कितना बहाव देना है, कितना इम्पैक्ट किस तरह से आना चाहिए, उन्होंने करके भी दिखाया। एक सीन में हम अटके थे तो उन्होंने वो हमें करके बताया। बस दुख है कि इरफान साहब के साथ काम करने का मौका नहीं मिला। Covid-19 के बढ़ते खतरे को देखते हुए आईपीएल में बाकी बचे मैचों को किया गया स्थगित। पूरे देश के साथ साथ अब आईपीएल के खिलाड़ी भी तेजी से Covid-19 की चपेट में आ रहे थे। सीएसके और केकेआर के कई खिलाड़ियों के चपेट में आने के बाद बीसीसीआई ने आईपीएल के बचे हुए मैचों को स्थगित करने का आदेश जारी कर दिया है। हालांकि इस मैच का आयोजन कब दोबारा होगा, इस बात को लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई है। वहीं मार्च को वहीं मैच को स्थगित करने के बाद बीसीसीआई की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि हम देखेंगे कि क्या इस साल आईपीएल आयोजन के लिए कोई उपयुक्त समय मिल सकता है या सितंबर हो सकता है, लेकिन अभी यह केवल कयास होंगे। अभी की स्थिति यह है कि हम टूर्नामेंट का आयोजन नहीं कर रहे हैं। वहीं लीग के चेयरमैन ब्रजेश पटेल ने पीटीआई से कहा, टूर्नामेंट को अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया गया है। हम अगले उपलब्ध समय में किसी प्रतियोगिता का आयोजन करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस महीने ऐसी संभावना नहीं है। भारत की Covid-19 से लड़ाई में मदद के लिए आगे आई सैमसंग। भारत में Covid-19 प्रभावितों की संख्या जिस हिसाब से बढ़ रही है, ऐसे में कई मदद के हाथ भी आगे आए हैं। इसी क्रम में सैमसंग ने भी अब मदद का हाथ आगे बढ़ाया है। खबरों की माने तो इलेक्ट्रॉनिक उपभोक्ता उपकरण बनाने वाली कोरियाई कंपनी सैमसंग ने Covid-19 महामारी की दूसरी लहर के खिलाफ भारत की लड़ाई में योगदान देने के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार को पचास लाख डॉलर अर्थात सैंतीस करोड़ रुपए की सहायता एवं अस्पतालों के लिए आवश्यक चिकित्सा उपकरण के साथ हेल्थ केयर सेक्टर को समर्थन देने की घोषणा की है। कंपनी ने आगे कहा कि यह निर्णय भारत में विभिन्न हितधारकों के साथ विचार विमर्श करने और स्थानीय प्रशासन की तत्काल आवश्यकता का आकलन करने के बाद लिया गया है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 4 मई को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम चौवालीस हजार पाँच सौ सत्तर रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पैंतालीस हजार पाँच सौ सत्तर रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत बानवे दशमलव पाँच तीन रुपए प्रति लीटर, वहीं डीजल पचासी दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर था।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सोनू आलम, पूजा कुमारी, अजय कुमार, शिवानी कुमारी, ओमकार सिंह, vaishali सोनी, अनुज कुमार, अनुज तिवारी, बंटी चौरसिया, संजीव कुमार, अशोक सिंह, जितेंद्र कुमार, सुनील कुमार, मंजीत कुमार, मुकेश कुमार चंदन, चंदन कुमार, मंजय कुमार, प्रतिमा कुमारी, अशरफ हुसैन, कमलेश्वर भगत, शंभू कुमार, विपिन कुमार, देवेंद्र कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, लेकिन समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिहार सरकार की तरफ से Covid-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों को देखते हुए लॉकडाउन लगाने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।